दोस्तों, जब तक आप कमज़ोर रहेंगे, डिपेंडेंट रहेंगे, आपका हमेशा शोषण होते रहेगा। ठीक है, आप अपने लाइफ को जितना कंफर्ट जोन में रखने की कोशिश करेंगे दोस्तों, आगे आने वाले समय में, भविष्य में आपका लाइफ उतना ही अनकंफर्टेबल होता जाएगा। इसीलिए संघर्ष करिए, अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो संघर्ष करिए। कि बाज, जिसको शाहीन भी कहा जाता है, बाज एक ऐसा पक्षी है दोस्तों जो उड़ान ही भरता है, मतलब ऐसे ऊंचाई से उड़ान भरता है जहां बाकी जो पक्षी है वो उसकी अंतिम लिमिट होती है और वहाँ से वो उड़ान भरना शुरू करते हैं। ठीक है, तो आप अपनी ऊंचाई को बाज की तरह ऊपर लेके जाइए, ठीक है, जहाँ पे ऑक्सीजन लेवल ही घट जाता है, ताकि ऑक्सीजन आपके जो पड़ोस में लोग हैं दबाने की कोशिश कर रहे हैं, आपका ऊंचाई इस हद तक ऊंचाई हो जाए, बाकी लोग जो आपको दबाने की कोशिश कर रहे हैं ऑक्सीजन की कमी से घुटन भरने से छोड़ के भाग जाए। तो इसीलिए आप अपनी ऊंचाई को उस हद तक बढ़ाइए दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि झारखंड एसएससी के द्वारा जो भी परीक्षा लिया जाएगा उसमें से रीजनल लैंग्वेज अगर देखा जाए तो एक महत्वपूर्ण पार्ट रहेगा। चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करें जेएसएससी के थ्रू, चाहे आप झारखंड पुलिस की करें, चाहे आप इंटरमीडिएट स्तरीय जो भी एग्ज़ाम आएगा आप उस एग्ज़ाम की तैयारी करें, सचिवालय सहायक एग्ज़ाम की तैयारी करें, या जो भी जेएसएससी के थ्रू एग्ज़ाम लिया जाएगा उसमें एक रीजनल लैंग्वेज रहेगा, वो आपको देना ही पड़ेगा। और उसमें से आज हम लोग स्पेशली बात करने वाले हैं खोरठा भाषा के। ठीक है, तो खोरठा भाषा जिसमें सौ क्वेश्चंस पूछा जाएगा और उनमें से एक जो हिस्सा है वो है साहित्य की अन्य विधाएं। ये एक तरह से मिसलेनियस टॉपिक है, ठीक है। और इसमें मैं बता दूं दोस्तों, ये सीजीएल का एग्ज़ाम में भी मिलेगा और आप जितने भी एग्ज़ाम देंगे, चाहे वो स्नातक स्तरीय हो, इंटरमीडिएट स्तरीय हो या फिर माध्यमिक यानी मैट्रिक लेवल का एग्ज़ाम ही क्यों ना हो, खोरठा आपका एक सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है। और उसमें से साहित्य के अन्य विधाएं दोस्तों जो टॉपिक है, इसमें आपका 10 से 15 क्वेश्चंस इस टॉपिक से रहेगा, ठीक है। और ये टॉपिक जो है दोस्तों, आप अगर देखेंगे तो मार्केट में ऐसा कोई बुक अब तक अवेलेबल नहीं है कि आप इस टॉपिक के जो प्रश्न पूछा जाएगा उसको आप आसानी से कवर कर लेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग स्पेशली बात करने वाले हैं कि इस टॉपिक के जो प्रश्न पूछा जाएगा, जो कि 10 या 15 क्वेश्चंस पूछा जाएगा इसी टॉपिक से। ये टॉपिक अपने आप में दोस्तों एक मिसलेनियस टॉपिक है, यानी इसमें अगर देखा जाए तो चार सेक्शंस है जहां से प्रश्न आपको पूछा जाएगा। उनमें से पहला जो सेक्शंस है वो है संस्मरण, ठीक है। संस्मरण साहित्य से आपको प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है, जीवनी से प्रश्न पूछा जाएगा, और है यात्रा वृत्तांत, और जो अंतिम है वो है आपका शब्द चित्र या रेखा चित्र भी कहा जाता है इसको। तो ये चार सेगमेंट से दोस्तों साहित्य के अन्य विधाएं वाला जो है इसमें से ही प्रश्न पूछा जाएगा, और ये मिसलेनियस है, यानी आपको जीवनी जो है लेखक के जीवनी से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो उन्हीं में से जो प्रश्न पूछा जाएगा, आखिर इसको एक सटीक मतलब तैयारी करने के लिए, चूँकि ये आपको ढूंढना पड़ेगा, ठीक है, आप पंद्रह किताब बीस किताब छांट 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 के ये टॉपिक आपका तैयार कर पाएंगे, तभी मतलब अगर आप खुद अलर्ट हैं तभी तैयार हो पाएगा, अन्यथा अब तक मार्केट में ऐसा कोई बुक अवेलेबल नहीं है कि जिससे आप पढ़ लेंगे तो आसानी से आपका प्रिपरेशंस हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसमें मैं आपको बताऊंगा कि एक किताब के बारे में, जिस किताब को आप पढ़ के आसानी से इस टॉपिक के प्रश्नों को आसानी से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो उन्हीं के बारे में बात करेंगे और साथ ही इसमें किस टाइप के प्रश्न पूछा जाएगा उनके बारे में भी चर्चा कर देंगे इस वीडियो में, ठीक है, जिसमें संस्मरण, जीवनी, यात्रा वृत्तांत और सब चित्र से जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो नंबर वन जो है दोस्तों वो है आपका संस्मरण, ठीक है। तो संस्मरण ऐसे मतलब निबंध जो होता है ना दोस्तों, निबंध का ही एक भाग होता है, ठीक है, निबंध का ही भाग होता है। निबंध में बेसिकली क्या होता है कि निबंध जो होता है दोस्तों, निबंध में आपका विचार की प्रधानता होती है, यानी आपका जो थॉट्स होता है, निबंध आप पढ़ते होंगे लिखते होंगे तो उसमें आपके विचारों को ही की प्रधानता होती है, ठीक है, निबंध में। लेकिन संस्मरण में क्या है ना, इसमें आपके अनुभूति की आ, मतलब अनुभूति की जो अनुभूति को प्रधानता दिया जाता है, या फिर अदर वर्ड्स इसको हम लोग यूँ कह सकते हैं कि आपके विवरण की प्रधानता होती है संस्मरण में, ठीक है। तो याद रखिएगा संस्मरण में आपको विवरण, विवरण की प्रधानता, इसमें आपके विवरण की प्रधानता, विवरण की प्रधानता होती है, और वहीं पे निबंध में आपके विचार का प्रधानता होती है, ठीक है। आपका इसमें विचार का प्रधानता है, इसमें विवरण की प्रधानता है, ठीक है। खोरठा साहित्य में अगर देखा जाए दोस्तों तो जो संस्मरण है, ये जो खोरठा साहित्य के विद्वान है इसको एक तरह से जीवन वृत्तांत भी कहा जाता है। संस्मरण यानी जीवन वृत्तांत का वर्णन इसमें ही मिलता है। इसमें आपको जो खोरठा साहित्य के लेखक हैं उन लोगों के जीवनी के बारे में जानना, हालांकि जीवनी और संस्मरण दो अलग-अलग चीज़ें हैं। जीवनी में पूरा आपके बायोग्राफी के बारे में बताया जाता है, जीव जो संस्मरण होता है इसमें आपके कुछ महत्वपूर्ण जो पाठ होते हैं उसी के बारे में इसमें चर्चा किया जाता है, ठीक है। वहीं पे दोस्तों जीवनी में बात करें तो जीवनी में आपके खोरठा साहित्य के जो भी बड़े लेखक हैं उन लोगों के जीवन परिचय से प्रश्न पूछा जा सकता है। उनका बेसिक जो पढ़ाई लिखाई हुआ है, शिक्षा व्यवस्था से प्रश्न पूछा जा सकता है। उनके जीवन के कुछ महत्वपूर्ण किताबों के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है। उनके किसी जीवन के किसी एक बेहतर टूर के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इस जीवनी में उनके मतलब जो लेखक होते हैं उन्हीं के व्यक्तिगत जीवन से प्रश्न जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा जाएगा। तीसरा जो है दोस्तों वो है यात्रा वृत्तांत, ठीक है। इसमें मतलब जो यात्रा से संबंधित ही प्रश्न, मतलब या कहीं पे आप किसी यात्रा में गए हैं, उस यात्रा के जो अवसर पर घटनाएं घटित हुई, जो चीज़ें आप देखें, उन्हीं से प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसमें यात्रा वृत्तांत में मैं बता दूं कि आप एक देखे होंगे, पढ़े भी होंगे, अगर पढ़े होंगे, डॉक्टर चतुर्भुज साहू का जो है दार्जिलिंग और गैंगटॉक यात्रा वर्णन, जिसमें अगर देखा जाए तो चतुर्भुज साहू जो थे उन्होंने अपने जो छात्र थे उन्हीं छात्रों के साथ दार्जिलिंग टू गैंगटॉक का जो यात्रा था के बारे में वर्णन किया गया है। तो इसी प्रकार के मतलब जितने भी लेखक हैं उन लोगों के जो यात्रा वृत्तांत रहा है उन्हीं से प्रश्न, रेलेवेंट प्रश्न ही आपको पूछे जाएंगे, ठीक है, यात्रा वृत्तांत में। और अभी मैं आगे आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि महत्वपूर्ण किताब जिसके जरिए आप इन चीज़ों को आसानी से एक जगह समराइज वे में पढ़ सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं, और जो प्रश्न बनेगा 10 से 15 क्वेश्चंस बनेगा दोस्तों, उसको आप आसानी से कर सकते हैं। चौथा जो है दोस्तों वह है शब्द चित्र। शब्द चित्र मतलब आप समझ सकते हैं कि किसी भी कहानी को आप कम से कम शब्दों में बोल के एकदम विजुअल विजुअलाइज कर देना, मतलब थोड़ा सा कहानी को सुनकर आप चीज़ों को एकदम मतलब सामने से देखे हो प्रत्यक्ष रूप से का अनुभूति जो होता है वही है शब्द चित्र। तो इसमें मैं बता दूं कि बी एन ओहदार जी का सबसे जो पहला शब्द चित्र प्रकाशित था वो था रईसका, ठीक है। तो इस इसी से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ महत्वपूर्ण किताबें भी हैं जिसमें आपको टॉपिक वाइज प्रश्न मिलेगा, इससे आप इसको आसानी से तैयार कर सकते हैं। और साथ ही इसमें जो अन्य विधाएं हैं, इसमें एक और महत्वपूर्ण सेगमेंट जो है जहां से प्रश्न अक्सर पूछा जाता है वो है आपका खोरठा साहित्य के कुछ महत्वपूर्ण किताब हो, प्रकाशित पत्र पत्रिकाएं जो है, दूरदर्शन हो गया, ठीक है, इन्हीं से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। आगे मैं इन चीज़ों के बारे में आप सभी को एक सटीक वे में मैं इस टॉपिक का यानी साहित्य की अन्य विधाएं हैं इसका एक क्लास भी लूँगा आगे आने वाले समय में, और साथ ही इसका पीडीएफ फाइल भी उपलब्ध कराने की मैं कोशिश करूँगा। इसमें काम चल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो मैं बता दूं दोस्तों कि अगर आप में से कोई भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो खोरठा में इंटरेस्टेड है रीजनल लैंग्वेज को लेकर, और तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं जहां पर आप खोरठा वीडियो के लेक्चर का वीडियो उपलब्ध है। अगर आप देख के बताइएगा कमेंट में कि वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो मैं अब बात करूंगा दोस्तों इसके लिए जो महत्वपूर्ण किताब है जिसमें साहित्य की अन्य विधाएं का सभी टॉपिक मिल भी जाएगा आपको लगभग, और जो लेखक है उनका यात्रा वृत्तांत तमाम चीज़ों के बारे में जानकारी मिल जाएगा, वो यही किताब है दोस्तों, यानी खोरठा गद्य पद संग्रह। यानी मार्केट में अब तक जो भी किताब उपलब्ध है उनमें से सबसे अच्छा किताब अभी यही है। इसके माध्यम से आप इस टॉपिक को तैयार कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज दूसरा अभी मार्केट में ऐसा कोई बुक अवेलेबल नहीं है जिसके माध्यम से इस टॉपिक को आप एक समराइज वे में प्रिपरेशंस कर सके। इसके लिए आपको खुद मेहनत करना होगा, दस किताबों को पढ़ के आपको छांट के चीज़ों को निकालना पड़ेगा, कंटेंट को, तभी जाके हो पाएगा। अन्यथा ये किताब अभी आपके लिए बहुत फिर भी लाभदायक रहेगा। इस किताब के माध्यम से आप आसानी से जो दस से पंद्रह क्वेश्चंस पूछा जाएगा इस टॉपिक से, ठीक है, टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस रहेगा ही रहेगा। मिसलेनियस टॉपिक है, इसका अपना एक अलग ही महत्व है, तो इस टॉपिक से आप तैयार कर सकते हैं। इसमें आपको लगभग चीज़ें मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। खोरठा गद्य पद्य संग्रह, ठीक है, श्रीनिवास पानूरी जी और डॉक्टर ए के झा, ठीक है, इनके इस किताब में आपको इस टॉपिक के लगभग चीज़ों को आप एक समझ तो विकसित हो ही जाएगा। आप इस चीज़ को पढ़ लेंगे तो एक समझ विकसित हो जाएगा और उसके बाद इस चीज़ों को आसानी से आप थोड़ा बहुत मेहनत करके इस किताब उस किताब से निकाल सकते हैं कंटेंट को, और आप प्रिपरेशंस को अपना एक मजबूत आधार दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।